साही टोस्ट इसको कुछ लोग साही टुकड़ा भी बोलते हैं तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हूं सबसे पहले हमने यहाँ पर ब्रेड लिया है वाइट ब्रेड लेंगे इसके लिए और यह ड्राइफ रूट है पिस्ता और काजु बादाम किसमिस चीनी हमने लिया है बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और यह देशी घी है एक लीटर हमने यहाँ पर मिल्क लिया है मिल्को कड़ाई में हम चड़ा देंगे गाढ़ा होने के लिए गैस पर चड़ा दिया है हमने मिल्को अब इसको हम खौलाएंगे और कंटीनू चलाते रहेंगे ताकि यह गाढ़ा हो जाए और नीचे तली में चिपके ना किनारा भी इस तरह से छुड़ाते रहेंगे और इसकी रबड़ी तयार करेंगे हम इस तरह से अल्मूस्ट रबड़ी हमारी तयार हो गई है अब हम इसमें चीनी आइट कर देंगे इलाची पाउडर और सारे ट्राइफ डाल देंगे किसमी डाल दिया है हमने यहां पर किसमी समको धोकर ही उज़ करना चाहिए और सारे dry food डालकर के हमने mix कर देना है इस तरह से mix कर दिया हbreaker भूछ दी गाढ़ा हमको नहीं करना है इस तरह से रखना है रखड़ हमारी अलमोस्त त्यार हो गई है आप हम इसको किसी दूसरे बर्तन में बावल में ट्रांस्फर कर लेंगे तब तक हम ब्रेट के स्लाइसेस काट लेते हैं इस तरह से किनारा साफ कर लेंगे और बीच से कट कर लेंगे सारे ब्रेट इस तरह से कट कर लेंगे हम पीसे तयार हैं ब्रेट के अब इनको हम तल लेंगे कडाई में यहां पर हमने कड़ा दिया है गैस पर और इसमें देशी घी डाल कर लो फ्लेम पर हम तलेंगे ग्रेट को इस तरह से पीसिस डाल करके हम तलेंगे एक साथ हमको बहुत ज्यादा नहीं डालना है दो या तीन या आपकी कड़ाई जैसा है छोटी है बड़ी है उसी इसाब से हमको पीसे तलने है और गोल्डन ब्राउन होने तक इनको हम इस तरह से उलट पलट कर तल लेंगे बहुत ही अच्छा कलर आ गया है आप इनको हम निकाल लेंगे पलेट में निकाल लेंगे इनको बहुत ही हमको डार्क ब्राउम भी नहीं करना है ये कलर बहुत ही अच्छा कलर आया है अब इनको हम इस तरह से डुबो कर निकाल लेंगे रबडी में इस तरह से डुबो कर साइड में रख देंगे सारे ब्रेट के पीसे इस तरह से हम डुबो डुबो कर साइड में रखते जाएंगे और हमारे साइज टोस्ट तयार हो गये हैं अगर आप इन्हें गरम-गरम सर्फ करेंगे फ्रेंड्स तो बहुत ही डिलीशस और क्रिस्पी लगेंगे देखी बहुत ही अच्छे साइज टोस तैयार हो गए हैं से आप इनको प्लेटिंग कर सकते हैं हैं इस तरह सह कर लेंगे सारे टोस्ट को आपके घर में तिवहार आ रहा है तिवहार है अचानक कोई आ बंग्याएं है बच्चों का मन है हम जटपड बना सकते हैं तिवहार पर भी बहुत ही इजली बन जाएंगे और बहुत ही यम्मी लगेंगे, आप लोग घर पर जरूर ट्राय करें, होप आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो, तो प्लीज लाइक एंड शेट जरूर करें, अन्ब लाइक एंड प्रेस करना ना भूलें, थैंक्स फर वाचिंग माई वीडियो,